नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। आप सभी का स्वागत है hindidevtuts पर। और अभी बजे हैं रात के तीन, मतलब सुबह के तीन बजे। और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि ssl क्या होता है। मतलब ssl certificate का नाम आपने कई बार सुना होगा, काफ़ी सारे ब्लॉग में या फिर यूट्यूब वीडियो में भी आपने सुना होगा कि ssl certificate होता है। और हो सकता है कि आपके पास में आपकी वेबसाइट में ssl certificate हो या फिर ना हो। ये जो ssl certificate है ये वेबसाइट में लगता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक ई वी ssl certificate लगा है, जिसके मदद से ये सिक्योर ग्रीन कलर का पेडलॉक दिखा रहा है और गोडैडी INC बोल के यहाँ पे दिखा रहा है। नॉर्मली अगर आप किसी के वेबसाइट पे जाएंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे टेक्निकल गुरुजी डॉट इन पे जाता हूँ, तो आपको इस तरह से अगर आपका जो ब्राउजर है वो अगर अपडेटेड वर्जन है तो आपको ऐसे not secure का ऑप्शन आपको दिखाएगा। इसका मतलब टेक्निकल गुरुजी डॉट इन में ssl नहीं लगा है, यहाँ पे क्रॉस दिखा रहा है, इसलिए ये एरर दिखा रहा है। आपको यहाँ अंदर घुसना है तो एडवांस में जाके इसे ओके करना पड़ेगा। तो ये अच्छी बात नहीं है। अभी गूगल ने इसे बाउंड कर दिया है कि सभी का ssl होना बहुत ज़रूरी है। और अगर किसी साइट में ssl लगा होगा तो आपको इस तरह से दिखाई देगा। जैसे आप देख सकते हैं hindidevtuts यहाँ पे सिक्योर दिखा रहा है और यहाँ पे HTTPS दिखा रहा है। तो जिस वेबसाइट में अगर ssl लगा है तो वहाँ पे आपको HTTPS आएगा और जहाँ पे नहीं लगा है वहाँ पे आपको इस तरह से क्रॉस या फिर HTTP दिखाई देगी। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि ssl क्या है, क्या हमें ssl लगाना चाहिए और ssl के क्या कॉस्ट आते हैं, कितने तरीके के ssl हैं और कहाँ से आप खरीद सकते हैं और क्या आपको फ्री में मिल सकती है। और मेरा जवाब रहेगा कि इस वीडियो को एंड तक देखें। इस वीडियो के एंड को देखने के बाद में आप सभी के पास एक एक ssl होगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि ये ssl आखिर है क्या। तो यहाँ पे अगर हम एक डेफिनेशन देखें तो ssl का यहाँ पे लिखा हुआ है कि सिक्योर सॉकेट लेयर, ठीक है। तो ssl का फुल फॉर्म होता है सिक्योर सॉकेट लेयर। और मैं जो टेक्निकल वीडियो बनाता हूँ वेब टेक्नोलॉजी के ऊपर, hindidevtuts का जो टॉक शो है जो अभी आप देख रहे हैं एपिसोड सीरीज, यहाँ पे मैं बात करता हूँ वेब टेक्नोलॉजी के बारे में, ओनली वेब टेक्नोलॉजी के बारे में। और ये बिल्कुल बिगिनर्स के लिए होता है और एक नए स्टूडेंट के लिए, नए जो लोग की वेब डिजाइनर डेवलपमेंट बनने जा रहे हैं उनके लिए होता है, और एक आम इंसान के लिए होता है कि उसे भी वेब टेक्नोलॉजी के बारे में पता होना चाहिए। तो ssl का फुल फॉर्म आपको पता चल गया कि सिक्योर सॉकेट लेयर। और ये बना है इसलिए कि आप जब आप किसी वेबसाइट से अपने सर्वर को कुछ रिक्वेस्ट भेजते हैं या फिर सर्वर से वेबसाइट को कुछ रिक्वेस्ट आती है तो उस टाइम में जो डाटा ट्रांसफ़र होता है उसे एनक्रिप्ट करने के लिए ssl लगाया जाता है। ये सिंपल लैंग्वेज में बोले तो अगर आप यहाँ पे इसकी डेफिनेशन भी पढ़ेंगे तो लिखा है कि ssl is the standard security technology for establishing an encrypted link between a web server and a browser. मतलब ब्राउजर और वेब सर्वर के बीच में वो एनक्रिप्टेड लिंक क्रिएट करेगा ताकि आपका जो डेटा है वो सेफ रहेगा, आपका यूजर का जो डेटा है वो सेफ रहेगा। और मैं हमेशा डेटा डाटा दोनों चीज़ बोलता हूं तो एक ही बात है, आपको जैसा पढ़ना है आप डेटा बोल सकते हैं, डाटा बोल सकते हैं, आपके ऊपर है, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। This link is ensure that All data pass between the web server and browser remain private and integral, ये लिखा हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि ये आपको सिक्योर करता है कि आपका जो डाटा पास हो रहा है वेबसाइट से आपके ब्राउजर से आपके सर्वर तक सारे सिक्योर होते हैं। और वैसे ssl काफ़ी प्रकार के आते हैं, इनमें से मैं आपको तीन जो मेन प्रकार है वो बता देता हूँ। थ्री टाइप्स के आते हैं एक्चुअल में। तो पहला जो आता है वो है डीवी, और दूसरा जो आता है वो है ओवी, और जो तीसरा आता है वो है ईवी। और ये तीनों के बारे में हम लोग और थोड़ा विस्तार से जानेंगे। तो चलिए कि ssl अगर किसी को चाहिए, क्या ssl आज के टाइम पे आपको यूज करना चाहिए, क्या आपकी वेबसाइट में ssl लगा है? तो काफ़ी सारे लोगों का जवाब होगा नहीं लगा है। तो मैं आपको बता दूं कि गूगल ने अभी एक रूल कर दिया है कि गूगल उसी वेबसाइट को ज़्यादा इंडेक्सिंग करेगा जिसमें ssl सर्टिफिकेट लगा होगा, जो अपने यूजर को एनक्रिप्टेड मतलब अपना यूजर का डाटा सेफ रखते होंगे। आपने कई सारे ई कॉमर्स साइट देखे जहाँ पे ssl नहीं लगा रहता। वैसे पेमेंट गेटवे में ssl बाय डिफ़ॉल्ट होती है, लेकिन अगर हमारे साइट में हम ssl लगा दें तो ये हमारे लिए और भी सेफ्टी हो जाती है। और आज के टाइम पे अगर आप अपने वेबसाइट पे ssl लगाएंगे तो ये आपको गूगल पे रैंक करने में भी मदद करेगा। तो सभी के पास ssl होना चाहिए। अब सभी के पास ssl होना चाहिए। ssl एक सिक्योरिटी सॉकेट लेयर है, ये तो हम लोग समझ गए हैं। तो अब हमें करना क्या है कि ssl हमें खरीदना ही पड़ेगा या हमें फ्री भी अवेलेबल है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपने वेबसाइट को सिक्योर रखना चाहते हैं तो हमेशा पेड चीज़ें यूज करें, मतलब प्रीमियम चीज़ें यूज करें। और जब पैसा नहीं होगा उसका अल्टरनेटिव हम लोग देखेंगे। तो अगर आपके पास पैसा है और आप चाहते हैं कि आपका वेबसाइट जो है उसकी डेटा या डाटा सिक्योर हो, तो फिर आप गोडैडी से ले सकते हैं। गोडैडी से हमारा कोई एफिलिएट नहीं है। मैं कभी भी अगर गोडैडी का लिंक अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देता हूं तो हमारा कोई एफिलिएट लिंक नहीं होता है। हम बिल्कुल एफिलिएट नहीं करते हैं। आप हमारे लिंक से जाके आपको जो करना है गोडैडी आप जाके कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको आना होगा वेब सिक्योरिटी में, उसके बाद आपको जाना होगा ssl सर्टिफिकेट में। यहाँ पे जब हम लोग क्लिक करेंगे, ये एक बहुत ही बढ़िया कंपनी है जहाँ से आप लोग ssl खरीद सकते हैं। तो नीचे अगर हम लोग जाएंगे तो यहाँ पे ये और तीन कैटेगरी में इसको डिवाइड कर दिया है। मैंने आपको बताया था कि ये तीन कैटेगरी में आते हैं, मतलब तीन प्रकार के आते हैं। एक था डीवी, दूसरा था ओवी और तीसरा था ईवी। लेकिन इन्होंने ये तीनों को ही और तीन प्रकार से डिफाइन कर दिया है। ये नॉर्मल कैटेगरी जो है वो तीन ही रहता है, चाहे किसी भी कंपनी का आप खरीदे, चाहे सिमेंटिक से खरीदे, गोडैडी से खरीदे, होस्ट गेटर से खरीदे, बिगरॉक से खरीदे, कहीं से भी खरीदे, आपको ये तीन कैटेगरी ही मिलेगी। तो सबसे पहला जो कैटेगरी होता है डीवी। डीवी एक नॉर्मल कैटेगरी होता है जिसमें आपको डोमेन की वैलिडेशन की जाती है, मतलब आपका डोमेन खुद का अगर है तो आपको डीवी ssl आप लगा सकते हैं, सबसे सस्ते में मिलता है। दूसरा है ओवी। ओवी में आपका अगर ऑर्गेनाइजेशन है तो उसे वैलिडेट कराने के लिए ओवी ssl लगता है। और तीसरा जो है वो एक्सटेंड वैलिडेशन है, ठीक है। ये एक्सटेंड लाइसेंस जो होता है वो कंपनी लोग लगाते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं गोडैडी INC। लेकिन जब हमने hindidevtuts पे चेक किया था तो यहाँ पे नॉर्मल सिक्योर HTTPS था। हमारा वाला जो है वो है नॉर्मल डीवी, लेकिन यहाँ गोडैडी में जो लगा हुआ है ये जो लगा हुआ है वो है ईवी, ठीक है। और ये प्राइस वेरी करता है, तीनों अलग अलग प्राइस पे आते हैं। तो नॉर्मल ये तीनों तो इक्वल हो गया, लेकिन इन्होंने इसका और थोड़ा मार्केटिंग प्लान बना के रखा है कि अगर आप सिंगल साइट के लिए लेंगे तो ये आपको दो सौ रुपये के अंदर पड़ेगा। और अगर आप मान लीजिए आपका डॉट कॉम है, डॉट इन है, डॉट नेट है, बहुत सारे एक्सटेंशन है, तो आप लोग इस प्रोडक्ट को ले सकते हैं। ये गोडैडी का प्लान है। आपको मेन समझना था कि ssl तो तीन ही प्रकार के होते हैं, लेकिन गोडैडी ने इसे और तीन डिवाइड करके रखा है, ठीक है। इसे इन्होंने U C C, S A N, S S L बोल के भी बोला जा रहा है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको पता चलेगा कि मान लीजिए आपका डॉट कॉम है, डॉट नेट है, डॉट ओ आर जी है, तो एक ही ssl खरीदेंगे और सब में ये लग जाएगा। ये लगभग एक हज़ार के अंदर में पड़ता है, अभी डिस्काउंट चल रहा है। और तीसरा जो है वो वाइल्ड कार्ड ssl है, ठीक है। वाइल्ड कार्ड ssl मतलब आपका एक डोमेन है और उसमें बहुत सारे सब डोमेन है। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि hindidevtuts डॉट कॉम, उसके बाद में blog dot hindidevtuts dot com, user dot hindidevtuts dot com, इस तरह का अगर है तो आपको चाहिए उस टाइम में वाइल्ड कार्ड ssl आपको लगाना पड़ेगा। तो ये तीनों मैंने आपको बता दिया कौन सा क्या होता है। नॉर्मल आप अगर ये सिंपल सा भी अगर खरीद लेते हैं, नॉर्मल वाली खरीद लेते हैं तो भी बहुत अच्छी बात है। और नीचे अगर जाएंगे तो ये तीनों में फीचर्स क्या होता है वो आप पढ़ सकते हैं। ये लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन चीज़ें यहाँ पे क्लियर कट लिखी गई है। पहला है डोमेन वैलिडेशन, मैंने आपको बताया था। दूसरा है ऑर्गेनाइजेशन वैलिडेशन, ये भी मैंने आपको बताया। तीसरा है एक्सटेंडेड वैलिडेशन, ये भी मैंने आपको बताया। तो इसमें एक्स्ट्रा क्या है, जैसे कि ये जो लास्ट वाला है वहाँ पे मैंने आपको बोला था कि वैलिडेट ऑर्गेनाइजेशन दोनों में करेगा, लेकिन शो बिजनेस इन लेजिटमेट, ये आप जो देख रहे हैं ये वाला ऑप्शन जो है आपको यहाँ दिखा रहा है कि आपको कंपनी की नाम दिखाई देगी, वो सिर्फ ईवी सर्टिफिकेट पे होता है। और ये थोड़ा सा कॉस्टली होता है, लगभग मान के चलिए कि तेईस से पच्चीस हज़ार के बीच में पड़ती है। वैसे सस्ता वाला भी मिल जाता है आजकल, वो आपके ऊपर है कहाँ से आप खरीदेंगे। देखिए ये बूस्ट गूगल रैंकिंग में करेगा, बिल्कुल ये रैंक करेगा, ठीक है। सब कुछ पेडलॉक दिखेगा, एड्रेस बार में दिखेगा, ग्रीन बार दिखेगा। जैसे हम लोग यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं गोडैडी पे आया हूँ और जब मैं देखता हूँ तो ये वाला जो है ग्रीन बार दिखाई दे रही है। लेकिन अगर आप देखेंगे बाकी जो प्लान है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं पेडलॉक तो दिख रहा है, हमारे पे भी पेडलॉक दिख रहा है, ये देख सकते हैं, लेकिन हमारा जो ग्रीन बार नहीं दिख रहा है, ये जो बार है टोटल यूआरएल ये ग्रीन नहीं है, लेकिन गोडैडी का है। तो यही फ़र्क होता है। काफ़ी सारे फीचर यहाँ पे मेंशन किए गए हैं, तो इस हिसाब से आप खरीद सकते हैं। या फिर बहुत सारे और भी कंपनी है, मैं यहाँ पे सारे प्रमोशन नहीं कर रहा, आपको ssl लेना है, हमें ssl के बारे में आपको बताना था और बहुत ज़रूरी है आपको ssl लेना चाहिए। अब बात करते हैं, भाई हमारे पास तो पैसा नहीं है, हम इंडियन है, गरीब आदमी है, मैं भी गरीब आदमी हूँ, आप लोग जानते ही हैं, और हमारे स्टूडेंट भी ऐसे मेरे जैसे गरीब आदमी हैं, तो उनके लिए क्या उपाय है? तो उनके लिए भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। ऐसा नहीं कि आपके पास पैसा नहीं है तो आप ssl यूज नहीं कर सकते। काफ़ी सारे कंपनी हैं जो कि आपको ऑनलाइन में सिक्योर करना चाहते हैं, सिक्योरिटी देना चाहते हैं अपने कंपनी के प्रमोशन के लिए, तो आपको फ्री में ssl सर्टिफिकेट प्रोवाइड करते हैं, जो कि नॉर्मल होता है। जैसे यहाँ पे हमने देखा था जो डीवी वाली होती है वो आपको मिल जाती है, यहाँ पे जो आपकी डोमेन वैलिडेशन करने से डीवी वाली सर्टिफिकेट आपको मिल जाती है। और सबसे बेस्ट और पहला कंपनी मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा वो है लेट्स एनक्रिप्ट। यहाँ पे आप आके गेट स्टार्टेड पे जाके अपना एक अकाउंट बना सकते हैं और आपको एक free ssl सर्टिफिकेट मिलेगा। बिल्कुल आपको यहाँ पे मेरे जैसे दिखाई दे रहा है एच टी टी पी एस, मेरा वाला जो है वो पेड है, लेकिन ऑब्वियसली आपको इसी तरह से एक पेड लॉक दिखेगा और एच टी टी पी एस भी दिखेगा आप अगर लेट्स एनक्रिप्ट से लेते हैं तो। दूसरा एक कंपनी है जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा वो है free ssl. यहाँ पे आके आप अपने वेबसाइट के लिए अपना एक ssl ले सकते हैं, एब्सोल्युटली फ्री, आपको कोई भी पैसे पेड नहीं करने हैं, ये बिल्कुल फ्री है। और तीसरा हम लोग मैं आपको बताना चाहूँगा क्लाउडफ्लेयर। मैं जितना तक हो सके इस साइट को फ्री में यूज ना करें, ये प्रीमियम इसकी बहुत अच्छी है, लेकिन फ्री मुझे थोड़ा पसंद नहीं है। आपकी मर्जी है, आपको करना है, क्योंकि एक सी डी एन नेटवर्क भी है, तो आपकी मर्जी आप कर सकते हैं, मुझे कुछ बोलना नहीं है। लेकिन यहाँ से भी आप एक ssl ले सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी है, आप जहाँ से लेना चाहे ले। देखिए फ्री मिल रहा है तो कहीं से ले ले, क्योंकि नॉर्मल जैसे टेक्निकल गुरुजी डॉट इन जो है इतनी बड़ी चैनल है, लेकिन उन्होंने मिस कर दिया है, उनका जो सर्टिफिकेट है शायद उनका टाइम खत्म हो गया है। आप देख सकते हैं इस तरह से आपको आएगा। आप कोई भी, मैं यहाँ पे कोई ट्रिक नहीं है, आप देख सकते हैं जैसे ही आप इसको खोलेंगे, आपका ब्राउजर अगर अपडेटेड है तो इस तरह से आपको दिखाई देगा। और जब आप एडवांस में जाएंगे और नीचे जाके प्रोसीड टू करेंगे, अनसेफ दिखाएगा, फिर जाके उनका साइट खुलेगा। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, मैं बता दे रहा हूँ, ये एग्जाम्पल के लिए मैंने इनका साइट लिया है और ये हमारा साइट है, डायरेक्ट खुलता है, ठीक है। और अगर आपने ssl लेने के बाद भी यहाँ पे पेडलॉक नहीं दिखा रहा है तो भी दोनों चल रहा होता है। जैसे कि मान लीजिए मैं एच टी टी पी एस अगर है और मैं इसको हटा के भी अगर एंटर करूँगा तो भी ये नॉर्मल में चलेगा, hindidevtuts डॉट कॉम में भी ये चल रहा है। तो दोनों चला सकते हैं, सिंगल चला सकते हैं, फोर्स कर सकते हैं, वो धीरे धीरे आपको नॉलेज आएगा। तो मेरे तरफ से आपको सजेशन ये रहेगा कि आप भी अपने लिए एक ssl जरूर ले लें, चाहे फ्री हो चाहे पेड हो। तो उम्मीद करता हूं आपको ये जो हमारा एपिसोड सीरीज है जहां पे मैं आपको वेब टेक्नोलॉजी के बारे में बता रहा हूं, जैसे मैंने आपको पेमेंट गेटवे के बारे में बताया, ठीक है, आज हमने आपको ssl के बारे में बताया और काफ़ी चीज़ें जैसे वेब होस्टिंग मैंने बताई थी, फ्री होस्टिंग मैंने बताई थी। तो इस तरह से वेब टेक्नोलॉजी ओनली हम लोग बात करते हैं एपिसोड सीरीज में वेब टेक्नोलॉजी के बारे में। इस तरह की वेब टेक्नोलॉजी के बारे में अगर आपको जानना है या कोई टेक्नोलॉजी के ऊपर में आपको अगर डाउट है तो वीडियो के नीचे आप कमेंट्स करके बताएं कि किस वेब टेक्नोलॉजी के बारे में आप जानना चाहते हैं, तो मैं उसके ऊपर रिगार्डिंग वीडियो बनाऊंगा। और उम्मीद करता हूं कि आपको ये सीरीज अच्छा लग रहा होगा। अगर मैं कोई भी ऑफ टॉपिक बनाता हूं तो लोग थोड़ा चिढ़ने लगते हैं, तो मैं उनको बोलूंगा कि आप हमारे चैनल पे जाए, प्लेलिस्ट में जाए और वही वीडियो देखें जो आपको अच्छा लगता है। आपको बेकार के वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। ये है एपिसोड सीरीज, आखिरी बार बता रहा हूँ, और इस सीरीज में हम वेब टेक्नोलॉजी के ऊपर में बात करते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगता है तो अपने फ्रेंड से शेयर करना ना भूलें और वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह के वेब टेक्नोलॉजी के ऊपर और ट्यूटोरियल्स वीडियो और एंटरटेनमेंट वीडियो मैं आपके लिए बनाते रहता हूं। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद।